अच्छा, ये चीज़ें रिकॉर्ड होना ज़रूरी है कि अब जितने मिनट लेट आओगे उतने मिनट में काउंट करते रहूँगा अपने अकाउंट, उतना टाइम बढ़ेगा। <laughs> चलो जी, तो क्वेश्चन नंबर 16 करने की, 16 छोड़ा था हम लोगों ने, तो आओ जो जो छोड़ा है पहले वो ख़त्म करें। आज की क्लास में सारे क्वेश्चंस बड़े-बड़े हो गए, दिमाग आपको चलाना पड़ेगा। तो क्वेश्चन नंबर 16 उठा रहा है सबसे पहले। देखा, Alpha Limited is a manufacturer of computers, ठीक है, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मेकिंग कंप्यूटर, ठीक है भाई, प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हो, एआई का यूज करना चाहते हैं जिससे आपका एनुअल सेविंग्स होगा। मतलब यार जो काम पहले लेबर वगैरह कर रहे होगे, एम्प्लॉय कर रहे होगे, अब हम कंप्यूटर से करवाना चाहते हैं, तो कंप्यूटर खरीदना पड़ेगा। पर फायदा क्या है? बोले 5 एम्प्लॉयज़ को हम काम से निकाल देंगे, पैसा बचेगा। कितना पैसा बचेगा? 3 लाख मंथली। कितने का? 5 का। तो 5 का मिलाकर 3 लाख, एक का 3 लाख। पढ़ लो, पढ़ लो। मतलब पाँचों का मिलाकर 3 लाख
पाँचों का।
एक साथ ना, कि हर एक का 3-3 लाख तो 15 लाख।
एक साथ।
पढ़ लो, पढ़ लो। नहीं मैं नहीं कहना चाह रहा हूँ, ये, ये कहना चाह रहा है, ठीक है।
वही अलग अलग होना। नहीं। अलग तो हर साल
ऐसा बोल रहा जो आप बोलोगे।
ऐसा कह रहे हैं कि एनुअल
बस सिंपल सा क्वेश्चन ये है कि एक का 3 लाख है कि पाँचों का मिलाकर 3 लाख है। आप जो बोलो, मैं कहाँ मना कर रहा हूँ, मुझे तो सच्चाई पता है पर मैं बोलना ही नहीं चाहता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Reduction of 3 lakh in production delay caused by inventory stock, ठीक है, स्टॉक शॉर्टेज वॉर्टेज हो जाता है, इन्वेंट्री का प्रॉब्लम था, प्रो-, इसकी वजह से प्रोडक्शन डिले होता था, तो अब नहीं होगा, उसकी वजह से कितना बचेगा मेरा? 3 लाख। इसके अलावा क्योंकि स्टॉक का शॉर्टेज होता था, कोई माल खरीदने आता था, हमारे पास स्टॉक ही नहीं होता था, तो अब वो ऐसा कोई लॉस नहीं होने वाला है, इसकी वजह से कितना? 2.5 लाख। और टाइम पर बिल भी तैयार हो रहा है क्योंकि कंप्यूटर से हो रहा है। टाइमली बिलिंग मतलब टाइम पे बिल तैयार होने से 2 लाख रुपया बच गया, मतलब समझ नहीं आया मुझे।
सर मतलब क्या है इससे? लिखा ना ढाई लाख, उसको देखो ना यार। <laughs> दो लाख, दो लाख, दो लाख। ठीक है, ये मैं आपको ना वर्किंग कैपिटल चैप्टर में पढ़ाऊँगा, ये सारी चीजें आती है। अच्छा, कंप्यूटर सिस्टम कितने का आ रहा है? बीस लाख। बीस लाख कब लगेगा? ऐसा नहीं बोला। और इंस्टॉलेशन कॉस्ट कितना है? एक लाख। तो टोटल कितना खर्चा आएगा? 80% of the purchase price will be paid in the year of purchase and remaining will be paid in next years. तो 80% कब पेड होगा? आज बताओ, 80% कैलकुलेट करके ये पूछो किसका
किसका?
कि बीस का, पढ़ लो, इक्कीस का कि बीस का?
तो ऐड कर।
डेप्रिसिएशन निकालते समय बहुत अच्छी बात है। इंस्टॉलेशन का मतलब मैं समझा नहीं, मतलब वो जो लेबर वगैरह इंस्टॉल करवाते हैं उसको कहेंगे एक साल बाद आना पैसे ले जाना, ऐसा। ये सेंटेंस है आपके पास। ये बताओ कि 80% अभी पैड हो रहा तो 80% किसका, 20 लाख का कि 21 लाख का? सर एक तो यही अभी संभल नहीं रहा और ये और टेंशन आ गया। 16 लाख, 16 लाख कब पैड हो रहा है कि 17 लाख?
नहीं सत्रह वो भी तो एक लाख होगा।
सत्रह तो ऐसे भी नहीं होता।
एक लाख हो रहा है ना।
17 तो हो रहा ना यार।
बाप रे।
मैं कहाँ को बात? देखो 20 लाख का 80% अभी पैड होगा, 16, और 1 लाख का पैड होगा, वो तो अभी देना ही पड़ेगा ना यार, तो 17 लाख हो गया ना,
हाँ।
है ना। बचा कितना? 4 लाख है ना। 4 लाख कब पैड होगा? अगले साल। Thank God. आगे बढ़े सर। तो ये सब कंप्यूटर खरीदने से फायदा तो गिनवा दिए, कुछ लगेगा कि नहीं लगेगा? डेप्रिसिएशन कौन सी method? S L M. However of the operation of new system, दो कंप्यूटर स्पेशलिस्ट की जरूरत है जिसकी सैलरी कितनी है? 5 लाख, दोनों की मिलाकर
पर पर्सन।
पर पर
मतलब 10 लाख। 10 लाख हर साल का खर्चा है। इसके अलावा और किस चीज का खर्चा है? कंप्यूटर खरीदा तो मेंटेनेंस वगैरह का खर्चा 2 लाख एक अस्सी एक साठ एक चालीस एक बीस, मतलब क्या हर साल का अलग अलग बनाना पड़ेगा हमको। हाँ, मेंटेनेंस और operating cost are payable is in advance, मतलब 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 ये लाइन का मतलब समझाओ।
ये जो वन लाख एटी
और फर्स्ट ईयर का जीरो। वैसे तो हम मंथ के एंड में पैड करते थे, लेकिन आज ये पैड कर। इसके अलावा टैक्स रेट है थर्टी परसेंट और ये सब डिस्काउंटिंग रेट। आईसीएआई को क्या लगता है कि हम लोग आईआरआर पूछा कि एनपीवी पूछा? और डिस्काउंटिंग रेट कितना दिया? पंद्रह परसेंट। और पीआईबी पूछा, इंस्टीट्यूट को क्या लगता मालूम है? बच्चे ना फैक्टर देखते हैं और उनको रेट पता नहीं रहता है, तो कुछ एक ही फैक्टर दिया रहता है तो एक ही उठाकर लिख देते हैं। तो चलो मैं तीन तीन देता हूँ, अब पहचानो कौन सा लोग है यहाँ पे। तो इसका कोई यूज नहीं है, टाइम पास के लिए दे दिया, ठीक। वो इसलिए दिया कि गलती कर लो आप। अब हाँ, अब दिक्कत बस एक ही बची हुई है भाई, एक जगह रुके हुए। ये तीन लाख है एक का कि पंद्रह लाख है? तीन लाख है कि पंद्रह लाख है? अब थोड़ा सा ध्यान से, अगर मैं तीन लाख लेता हूँ, कैलकुलेटर, तीन प्लस तीन कितना हो गया? छः और दो आठ, आठ और दो दस, दस पचास। ये दो कंप्यूटर स्पेशली दस लाख लिखा जाएगी साल भर का, और ये मेंटेनेंस अलग है, तो खल प्रोजेक्ट रिजेक्ट। बात समझो, बात समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये सेविंग्स, थोड़ा सा दिमाग चलाओ, ये तीन लाख रुपए नहीं है, टोटल मिलाकर कितना है? पंद्रह लाख। हाँ हाँ, नहीं, अगर मैं ये आईसीएआई का है तो इसमें अगर आप बोल रहे हो कि सर तीन लाख लो, मैं लेता हूँ, हमने लिया भी था पिछली बैच में, इससे मुझे सीखने को मिला, सबने काटा था वापस। <laughs> तो जब लिया ना तो हम करें सी एफ ए टी। अब सी एफ ए टी के लिए पैसा कितना बच रहा है, तो तीन और तीन छः और दो आठ, दो दस पचास लिखा सबसे पहले। अब दस पचास में से क्या माइनस करना है? कॉस्ट। अब जब मैं कॉस्ट माइनस करने गया तो दस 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 लाख सब में माइनस हुआ, फिर दो एक अस्सी एक साठ एक चालीस ये भी माइनस हुआ, डेप्रिसिएशन आ रहा, सब में माइनस आ गया। फिर एनपीवी निकाली क्यों रहे हो? सब में माइनस आ गया तो फिर तो खत्म हो गया प्रोजेक्ट रिजेक्ट। हाँ, it means ऐसा भी नहीं है कि सर ये पूरी तरह से लिखा है कि ती-, तीन लाख रुपए पांच लोगों का और उसके बाद आप यहाँ पर है ना पर पर्सन क्यों ले रहे हो, ऐसा पूरी तरह से नहीं लिखा है। यहाँ अभी भी हम डाउटफुल थे कि यार ये पांच का है कि, तो इसको क्या लिया उन्होंने, तीन लाख पर पर्सन है, पर एम्प्लॉय। तो पहला काम क्या करें, सी एफ ए टी।
मुझसे आगे चल रहे हो या फिर मेरे साथ में चलोगे? सी एफ कितना साल है? पाँच। One two three four five. पहले क्या लिखेंगे? सेविंग्स। मैं अलग अलग नहीं लिख रहा हूँ कि यहाँ चार पाँच कॉलम, यहाँ सेविंग्स मुझे टोटल मिलाकर बता देना कितना। सर इसके लिए चाहो तो हम वर्किंग नोट बना सकते हैं कि सेविंग्स। हाँ, अब वर्किंग नोट बनाना बना लो, मैं यहाँ सीधा लिख रहा हूँ। पहला कितना सेविंग्स है? पंद्रह लाख प्लस तीन लाख प्लस दो पचास और प्लस दो लाख, तो कितना आ गया? इसमें से माइनस क्या करोगे? कॉस्ट या एक्सपेंसेस। तो कंप्यूटर स्पेशलिस्ट को कितना जा रहा है? अच्छा मैं उतना भर लिखता हूँ, सैलरी करके लिखता हूँ। इसके अलावा और कौन सा खर्चा था? पहले साल का कितना है? दो लाख एक लाख अस्सी, दो लाख।
पहले साल
क्यों?
नहीं वन लाख एटी थाउजेंड आएगा।
पहली बात मेरी बात, मेरी, मैं भी तो सुनूं। टैक्स क्या होता है? Tax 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 accrual concept क्या बोलता है कि खर्चे कहीं भी पैट क्यों ना पड़ कर रहे हो, पर जिस साल के उसी साल उसी हिसाब से प्रॉफिट होता है, उसी हिसाब से टैक्स लगता है। पहले टैक्स का हिसाब किताब करते हैं, फिर सोचेंगे क्या टैक्स तो यार एक्रूअल कॉन्सेप्ट के हिसाब से जाता है। तो मतलब पिक्चर बाकी बहुत बड़ी पिक्चर है अभी तो। <laughs> दो लाख एक अस्सी, एक साठ, एक चालीस, लाख बीस हजार। तो सर अब जो आएगा इसका नाम सी एफ बी टी, चलो दस लाख पचास हजार, दस लाख तीस हजार, दस लाख दस हजार। चल तो यार, और गलत हुआ तो फिर देख लेना, मुझे एग्जाम थोड़ी नहीं देना। नौ लाख नब्बे हजार और नौ लाख सत्तर हजार। वाह, ये तो बढ़ते हैं। दस लाख पचास हजार।
सेकंड
ए भगवान, ये हार्दिक की वजह से सब गड़बड़ हुआ। दस लाख सत्तर हजार। अब कर लेंगे हम दस लाख नब्बे हजार, नहीं तो हर एक बार फिर काट लेंगे। ग्यारह लाख दस हजार और ग्यारह लाख तीस हजार। जब भी थोड़ा सा ना इसको देख के कंफ्यूज हो गए थे ना, और फिर बाद में समझ में आया ये माइनस हो रहा है। चले अब इसके बाद क्या बचा भाई? डेप्रिसिएशन। स्ट्रेट लाइन मेथड बोला यार, उसमें कुछ पैसे शायद जीरो पीरियड में पे कर रहे हैं, कुछ पैसे एक साल बाद।
डेप्रिसिएशन।
पक्का ना? ऐसा तो नहीं पैट किया उतने पे लगेगा, ऐसे ही पूछ रहा था। <laughs> बीस लाख पे सैलवेज माइनस नहीं करोगे? ओके, इक्कीस लाख पे चार लाख बीस। पक्का ना चार बीस? क्योंकि मुझे तो सिर्फ मिटाना पड़ता है। चार <laughs> चार बीस। ओके, अब जो आएगा वो क्या आएगा? पीबीटी तीस। अब बीस बीस हजार से बढ़ा दे क्या? ये सत्तर। ये सुनो, ये फ्लो में लिखे हैं हम लोगों नहीं मालूम सही है कि गलत, बस लिख दिया। <laughs> पिछले बार गड़बड़ हुआ था इसी चक्कर। टैक्स, और टैक्स का रेट कितना परसेंट है? Thirty percent, point three, one lakh. इसको बीस बीस हजार से बढ़ा दें क्या? दो लाख सात हजार। वाह, मजा आ गया। दो लाख, दो लाख तेरह हजार। अब क्या निकाले? सी एफ ए टी को वन ले लेते हैं, एक्स को टू ले लेते हैं। Eight lakh sixty one, eight lakh seventy five thousand, eight lakh eighty nine thousand, नौ लाख, नौ लाख तीन हजार, लाख सत्तर।
प्लस मेंटेनेंस, सिर्फ टैक्स की वजह से ये माइनस किया, आप भी जानते हो, आपने रोक दिया था तो हो गया ना टैक्स का काम, वापस जो माइनस किया था प्लस करो। जो गलत है ये, ये तो आप माइनस कर ही नहीं सकते पहले सर, आप भी जानते हो पैसा यहाँ थोड़ी नहीं जा रहा है। चलो सर प्लस करते हैं वापस, वाह सर। तो टैक्स कैसे निकलता है? इनकम टैक्स वाला बोलता करो, माइनस क्या करोगे? मेंटेनेंस। सही वाला तो करना ही पड़ेगा ना माइनस। <laughs>
नहीं। कहाँ पे?
ये गलत माइनस किया था तो एड बैक किया, पर पैसा तो गया है ना एक्चुअल में, और फर्स्ट ईयर में पैसा गया एक अस्सी, इस साल का पैसा यहाँ गया है, तो जो पैसा एक्चुअल में जा रहा है माइनस तो करना ही पड़ेगा हमको। मैंने कहा ना बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में सीधा क्या बात कर रहे हो, एग्जाम में सीधा तो बन ही नहीं सकता।
मैंने
अब सही वाला सी एफ टी, अभी भी हमको दो लाख रुपया माइनस करना है, मालूम है कहाँ? जीरो में, एट लाख,
एट एटी वन है। एट एटी वन।
ठीक है, eight lakh ninety five thousand,
nine zero
nine zero nine triple zero, नौ लाख तेईस हजार,
ten thirty seven.
Ten lakh thirty seven thousand. <laughs> कितना अच्छा लग रहा है। ठीक है, चलो अभी क्या करें, एनपीवी प्रॉपर टेबल बनाकर करते हैं, ठीक है, देखते हैं एनपीवी।
पहला ईयर ऐसा था, पहले सर हमारा पर्टिकुलर्स, फिर ईयर, फिर present value factor, amount और प्रेजेंट वैल्यू। हाँ, पहले कैश फ्लो हो गया, फिर year, present value factor, amount और प्रेजेंट वैल्यू। क्या कर रहा है? एनपीवी। पहला कॉलम आ जाएगा हमारा ईयर, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कितना परसेंट रेट है?
पंद्रह परसेंट।
पंद्रह परसेंट। फैक्टर दिया होगा शायद। अमाउंट, प्रेजेंट वैल्यू। एक क्वेश्चन बनाने में ऐसे आधा आधा घंटा लगेगा तो खेल खत्म हो गया। पहले क्या लिखेंगे हम? Cash outflows, cost of project zero, और जीरो का क्या हो जाएगा? वन। कितना? सत्रह लाख। हाँ, आया कहाँ से सत्रह लाख?
सत्रह फोर ट्वेंटी
नहीं, यहाँ लिखना पड़ेगा ना, कॉपी में लिखिए, यहाँ लिखो। कितना? बीस लाख का
बीस लाख
सत्रह लाख ही है, उसका अलग से दिखा। और दूसरा फर्स्ट ईयर में भी है, कितना? चार lakh. Factor zero point eight seven zero. हाँ, तीन अड़तालीस दस। इस टोटल मार ले। और कुछ है वर्किंग कैपिटल वगैरह? टोटल मारो इसका।
Three two zero forty eight. Okay, अभी क्या लिखेंगे? कैश इनफ्लोस, और इसमें कौन सा कॉस्ट? सबसे पहले मेंटेनेंस जीरो में जा रहा है। कितना जा रहा था मेंटेनेंस? दो लाख। ब्रैकेट दिखा ले, लगा कर दिखा देते, पैसा जा रहा है ना, ठीक है। अब फिर क्या करेंगे हम लोग? सी एफ ए टी जो वर्किंग नोट नंबर वन में लिखा है ना, वो सब के सब लिखेंगे। सी एफ ए टी कितने साल तक? एक दो तीन चार पाँच। सेल्वेज का कोई चक्कर है क्या? फैक्टर में लिख दिया क्या? हो जाता है फैक्टर में ना। आठ इक्यासी, आठ लाख पंचानवे हजार, नौ लाख नौ हजार, नौ लाख तेईस हजार, दस लाख सेवन थाउजेंड। फैक्टर भी बोली दो, point eight seven zero, point seven five six, six five eight, five seven two, चार सौ seven double six four seven zero, six seven double six zero, five nine eight one two two, five two seven nine five six, five one five three. तो इसको टोटल ऑफ ए बोल देंगे और इसको बोल देंगे टोटल ऑफ बी। टू।
तो NPV B minus A eight three six double five. NPV positive है, एक्सेप्ट एनपीवी पूछा है क्या? तो कुछ के आंसर दिया है कि बुक में?
हाँ, eight three six five five.
Eight three Eight है क्या?
Eight three.
ओके। अब जबकि आप पढ़ रहे थे और आप मुझे बोल रहे थे और मैं आपको इग्नोर किया, मेंटेनेंस में जब मैं यहाँ लिख रहा, आवाज़ ज़रूर आ रही थी पर मैं इग्नोर करते हुए। सवाल ये, अगर मैं मेंटेनेंस यहाँ लिख देता हूँ तो भी क्या एनपीवी इतना ही आएगा? कैसे आएगा? हाँ, एनपीवी यही, पर पीआई में खेल खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, पीआई भी क्या एक ही आंसर आता? एनपीवी तो सही आता, यही आता। क्या पीआई भी वही आंसर आता 1.40? मेरा बस ये है कि अगर मैं यहाँ माइनस चिपका, यहाँ ऐड कर देता, किसको, इसको ऐड कर देता और यहाँ से हटा देता, वन, वन पॉइंट थ्री सेवन अंतर आता।
आईसीएआई ने क्या कर रखा, वैसे मैंने जो करवाया था ना वो लास्ट बैच में यहाँ लगवा दिया था इसको, और सही भी लॉजिकल है भाई, अभी का अभी खत्म करो ना यार, कैश आउटफ्लो है ये तो इधर चिपका दो। हमारा एनपीवी तो सही आ रहा था पर पीआई हमारा सही आ नहीं आ रहा था, और ऐसे कैसे हो सकता है कि एनपीवी सही आ रहा और पीआई सही नहीं आ रहा बुक के सब। फिर पता लगा बच्चों ने फिर जुगाड़ लगा के बताया, का जुगाड़ कहाँ से लगाया होगा आपको पता है, जुगाड़ लगा के बताया कि सर उनने ना इधर लिख रखा है, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन स्पेसिफिकली याद रखना कि यार कैसे। ओके, अच्छा क्वेश्चन था, गुड क्वेश्चन, एलडीआर। ये वाला क्वेश्चन तो आपने बना लिया था, क्वेश्चन नंबर 17 है ना। ओके, ये बन गया था, और इसका आंसर एक बार बोलोगे, एनपीवी का आंसर क्या है मेरे, ये double one double eight two seven double zero, ठीक है। जिन्होंने नहीं बनाया उसके लिए ये होमवर्क हो गया। और इस क्वेश्चन में क्योंकि आप लोग फंसे नहीं कहीं भी, आसानी से बना लिया, फिर मेरे ख्याल से बन जाए। हालाँकि यहाँ फंस सकते थे, पर मैंने पहले ही बता दिया था कि टैक्स सेविंग्स नहीं लेना है। क्वेश्चन नंबर 21 बना लिया है क्या? तो आओ हिम्मत दिखाते हैं। हाँ करेंगे ना सब सारे क्वेश्चन।
Twenty homework.
Twenty, twenty one कर लेते पहले, फिर डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 21 कितना अच्छा किया था, अभी काट दिया वो। चलो अब बनाना ही पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 21 ऐसे लिख दिया करो, अच्छा लगता है। तो 21 चलो बना दो। तो बताओ न्यू मशीन खरीदना है, कितने की है? एक पच्चीस, तीस हजार। Eighty percent of cost being payable at the start of the project and 20% at the end of first year. मेरे ख्याल से संभाल लोगे इस पॉइंट को, अब तो संभाल लोगे। मशीन कितना यूनिट्स बनाएगी? 50,000। सेलिंग प्राइस कितना है? 3। एक रुपये पचहत्तर पैसे आपका हो गया डायरेक्ट कॉस्ट, और annual fix cost including depreciation, याद रखना पहली बार आया। On straight line basis 40,000, तो 40,000 क्या हो गया डेप्रिसिएशन?
ठीक है। First year and second year special sales promotion expenditure होगा, not included in the above cost. कितना? दस हज़ार और पंद्रह हज़ार। एनपीवी निकालना है, दस परसेंट डिस्काउंटिंग रेट है। मान लो एग्जाम चल रहा है आपका, मैं नहीं हूँ, आपके पास है दस मिनट का टाइम, बहुत होता दस मिनट। एनपीवी चाहिए मुझे, कुछ भी करो कैसे भी करो एनपीवी निकालो। और सर आंसर आ जाए तो मेरी तरफ से पार्टी पक्का, जहाँ बोलो वहाँ। ठीक है, आप बनाने जा रहे हो, दस मिनट का टाइम है। कौन सा ये आंसर है ना, वो फैक्टर की वजह से उन्होंने चार डिजिट लिया होगा आंसर में, तो वो मुझे नहीं मालूम, ओके चल जाएगा। कौन सा? तो मेरे ख्याल से तीन डिजिट पे ये वाला आंसर हमारा ठीक है, फैक्टर लगा हम। सर हमें कैसे पता लगेगा एग्जाम में आजकल जो क्वेश्चन आते हैं सबके साथ फैक्टर्स दिए। अच्छा गलती क्या क्या हुई आपसे? सैल्वेज लेना भूल गए, और एक पच्चीस का अस्सी और बीस, मतलब सैल्वेज लेना भूल जाते,
तो मैं लास्ट में कर रही हूँ।
तो भी नहीं आ रहा आंसर।
फैक्टर इंटू और भाई ऐसी थोड़ी कर।
ये सेल्स प्रमोशन वगैरह ले लिया ना, तो इसी को फाइनल आंसर मान लेते हैं, थ्री वन सिक्स थ्री एट। चलें आगे।
कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं जो आपको याद रखना पड़ेगा अगला क्वेश्चन बनाने से पहले, नहीं तो होश उड़ जाएंगे, वो क्वेश्चन आपसे नहीं बने। और बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आते हैं एग्जाम। सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आ गया, पीवीसीआई माइनस पीवीसी। क्या याद रहेगा आपको? आ, देखते हैं अभी क्वेश्चन आएंगे ना, ठीक है। दूसरा पीआई का फॉर्मूला है पीवीसीआई डिवाइड बाय पीवीसीओ। और पीवीसीआई का formula annual CFAT into present value annuity factor. अगर हर साल का एक जैसा, भूल गए हो क्या आप? ऐसे ही करके हम पीवीसीआई निकालते थे ना यार। हालांकि यहाँ जो डिस्काउंटिंग रेट लेते थे वो कौन सा लेते थे आप? कॉस्ट ऑफ कैपिटल वाला, याद है? कॉस्ट ऑफ और कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट जिसको आप पीवीसीओ भी बोलते हैं, पीवीसी, उसका फॉर्मूला एनुअल सीएफएटी तो पीवीएफ। लेकिन हमने एक बात पढ़ा था कि जब ये डिस्काउंटिंग करेंगे तो फिर कॉस्ट ऑफ कैपिटल से नहीं करेंगे, अगर आईआरआर वाले रेट से डिस्काउंटिंग करेंगे इसको तो जो आएगा वो तो पीवीसीओ ही आ जाएगा, याद है? आईआरआर क्या था? एक ऐसा रेट दोनों बराबर हो, तो अगर मैं इस सीएफएटी को सीओसी से तो वो पीवीसीआई आता था, ठीक है, पर अगर मैं इसको आईआरआर से डिस्काउंटिंग करूंगा तो वो किसके बराबर आ जाएगा? पीवीसीओ के बराबर आएगा, मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट। तो एक बात तो पक्की है, आईआरआर वाले रेट से डिस्काउंटिंग करते हैं तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट आता है, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल वाले रेट से डिस्काउंटिंग करते हैं तो पीवीसीआई आता है। अब यार आप कहोगे पे बैक पीरियड वगैरह का भी फॉर्मूला लिखवा दो सर, तो वो मैंने लिखूंगा, ये चार फॉर्मूले से।
मैं दिखाए। चलो भाई, ये क्वेश्चन आईसीएआई के फेवरेट क्वेश्चन में मिसिंग वैल्यू है जो आपको निकालना है। Question number thirty two, question number thirty two पढ़े। एनुअल कैश इनफ्लो कितना दिया है? साठ हजार। दो नंबर मिलेंगे, एक भी अगर आप बना लेते हो तो। आठ नंबर का क्वेश्चन है मान के चलो, वैसे तो दस नंबर का होता है, ढाई ढाई नंबर, तो दो दो नंबर में काम चलाते हैं। एनुअल कैश इनफ्लो कितना है? साठ हजार। आप इसको सी एफ टी बोल दीजिए। लाइफ कितना दिया है? चार साल। आई आर आर का रेट दिया पंद्रह परसेंट, पी आई निकाल कर दे दिया, सेल्वेज जीरो है। चलो जो निकाल सकते निकाल लो, रेट दिया हुआ। हम्म, निकल गए क्या? हाँ, आंसर आंसर आंसर। हाँ मतलब जो फैक्टर दिया है ना बेटे उसको यूज करना पड़ेगा। हाँ जी हाँ। तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट निकल गया one seven one three double zero. तो लाओ कॉपी लाओ, मैं चेक करूं कहाँ बनाया है। <laughs> तो पहला निकालोगे कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट। चलो पहला काम तो हो गया। सर प्लीज नहीं, हाँ लिख लेते लिख लेते, सही बोल रहे, नहीं लिखोगे तो दोबारा क्लास लेना। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, कॉस्ट प्रोजेक्ट ये कितना है? साठ हजार इंटू पी वी ए एफ, कौन से वाले रेट से? आई आर आर वाले रेट से, ठीक है। तो साठ हजार into two point eight five five. Sir ये हमने पी वी ए एफ लिया है पंद्रह परसेंट, तो ये आ गया one lakh seventy one thousand three double O. अगला क्या निकालने का सोच रहे हो?
दूसरा क्या निकाल रहे हैं हम? पे पीरियड। कॉपी।
है ना? स्टेटमेंट नहीं।
मैंने एक लाइन लिखाया था, जब भी हर साल का कैश इनफ्लो एक जैसा हो तो पेबैक पीरियड का फॉर्मूला होता है। कहाँ का टेबल, कैसा टेबल, ये तो दिख रहा है। One seventy one three hundred divided by साठ हजार, खत्म कहानी। ये लिखा, लिखा है कॉपी। हाँ सर, कॉन्सेप्चुअल तो हम सही है ना? हाँ बिल्कुल सही है, आप कॉन्सेप्चुअल सही हो, बस फॉर्मूले में याद करने में हमको ज़्यादा यकीन नहीं है। पे बैक तो <laughs> तो pay back period, cost of capital एक चैप्टर है आपका। One lakh seventy one three hundred और हर साल कितना आ रहा है हमारा? साठ हजार, तो ये आ गया two point eight five five years. आपको लगा कि मैंने शॉर्टकट मारा, आपसे ज़्यादा शॉर्टकट मैंने मार दिया। <laughs> पे बैक पीरियड। चलो तो चार नंबर तो मिल गए आपको, दो नंबर इसका, दो नंबर। हम्म। आई आर आर वाला क्यों लेंगे यार? हाँ वो तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो निकालना है। सोचो सोचो, मैं तो यहाँ मदद कर दूंगा। और अगर सीरियसली भले ही टाइम ले लिया आपने, पाँच दस मिनट ले लिया, लेकिन खुद से कोशिश किया ना, जिंदगी भर याद रहेगा। बस इतना सोचो कि ये पीआई दिया क्यों है आखिर।
क्या निकालने के लिए वो निकाल।
thank God. तो पीवीसीआई कितना आया कोई बताएगा? अठारह बाईस और पीवीसीआई का शायद मैंने फॉर्मूला लिखा है, लिखा है, ये मालूम है, ये मालूम है, ये मिल जाएगा ना यार।
हाँ।
एनुइटी तो भाई क्या दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है कि सबको जोड़ लो ना यार, कुछ ना कुछ तो मिलेगा।
अच्छा। ऐड नहीं की आ रहा है।
तो यहाँ कहीं ना कहीं तो मिलेगा, कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा जुगाड़। हो गया खत्म कहानी।
मैं पहले निकाली थी सर।
<laughs> सर भगवान अगर ये फैक्टर नहीं दिया तो हम्म
नहीं इतना।
आगे अभी अगर फैक्टर ना दिया होता तो फिर ट्रायल मारते। कितने परसेंट से निकाला? फोर्टीन परसेंट से। पहले अपने कितना निकाला, फिफ्टीन से निकाला था, तो बोलो कितना आया था? एक ऐसे रेट से डिस्काउंटिंग करते कि हमारा पीवीसीआई इतना आता।
टू पॉइंट
तो पहले दस परसेंट लेते, पंद्रह परसेंट लेते, कुछ ना कुछ करते, इंटरपोलेशन करते, बारह परसेंट आ जाता। पर ऐसा आज तक हुआ नहीं है। पर वही है कि अगर ये नहीं दिया है, आपकी किस्मत कैसी है? हाँ तो फिर हो सकता है ये ना दे।
अच्छा अभी मतलब
<laughs> अच्छा अभी अच्छी है, ठीक है सर, तो फिर चिंता वाली बात नहीं है, ये दिया रहेगा, ठीक है, ओके। दस नंबर का क्वेश्चन है तो अठारह मिनट नहीं, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन सही टाइम पे किया भाई, पहली बार बना रहा है।
वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो नाइन सिक्स।
हाँ हाँ तो प्रैक्टिस करोगे। आगे आंसर। अच्छा ये पूछा था क्या वन जीरो, तो मेरी ज़रूरत नहीं है, ये तो निकाल लिया होगा। एक क्वेश्चन बनाने में कितना टाइम लगता है? अब देखो मैं आपको बता रहा हूँ क्या सीन है। ये हो गया सब लोगों का। अब बेटे मान लो आप एग्जाम गए और एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन आ गया, कितना टाइम लगेगा? अब कम लगेगा, अब थोड़ा सा कम बचेगा ना यार। अब तो यार जैसे देखा हाँ, हो गया हो गया। सबसे पहले आईसीआई भी समझदार बोलते टोटल भी दे देता हूँ करके, तो टोटल भी दे दिया, अब तो जल्दी हो जाएगा। तो ये वाला क्वेश्चन होमवर्क देना चाहोगे कि सर? बिल्कुल होमवर्क, और होमवर्क कॉपी भी जाएगा ये तो।
और ये वाला क्वेश्चन क्या लगता है आपको? होमवर्क, होमवर्क कॉपी क्या लगता है इसको देख? हाँ नाम से लग रहा है ए बी सी। एक बार यार ऐसा देख करते ना, पेज मत पलटना, आंसर चाहिए। देखूँ तो, देखूँ तो किया है तो कुछ सही है। अच्छा ये वाला क्वेश्चन था क्या? हाँ तो इसका भी निकाल लो जरा, देखी तो लूँ कि आपकी कॉपी में जो लिखा हुआ आप आंसर चाहिए मुझे, आंसर फटाफट से। तो आपको लग रहा है कि तीन घंटे का एक ही क्वेश्चन आएगा ऐसा? और बाय आंसर इतना बुरा लगेगा कि यार सेम क्वेश्चन हमने किया, आंसर ही अलग आ रहा है इस बार। Nine nine two six five one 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 six eight five zero five. यार इसमें तो आंसर नहीं दिया आपने।
नाइन।
Nine nine three zero. Copy है कि किसी की? कॉपी तो दे दो एक बार, मैं भी तो देखूँ कितना अच्छा किया है।
कैलकुलेटर।
ये वाला कैलकुलेटर।
नहीं ये नहीं, आई सी ए आई वाला तो क्वेश्चन किए हो आपने। नहीं नहीं मैं ढूंढ लूँगा ना बेटे, <laughs> मैं एक्सपर्ट हूँ ढूँढने में। मैं भी तो देखूँ।
Nine nine two
सही है, ठीक है, मतलब सब बच्चे समझदार हो गए। One one six eight five six सबका सही है।
six eight five zero four point eight.
ठीक है सर, ये तो हो गया, कुछ था ही नहीं इसमें। ये क्वेश्चन पीछे और छूटा था, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाँ वो अभी कर लेते, खत्म ही करते आज सब कुछ। ट्वेंटी एट भी देख लेते। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्योंकि ये टाइम पास क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चन करवाऊँगा नहीं, बता दूँगा। आंसर दिया है ना इसका, इतना आंसर इतना बड़ा है तो फिर कैसे करेंगे।
बाप रे।
Question number twelve, consider the following mutually exclusive proposal का मतलब क्या हो गया? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव अगर किसी भी दूसरे को रिजेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है, मतलब चार में से कोई एक ही सेलेक्ट करेंगे हम।
एक को चूज करेंगे तो दूसरे को छोड़ना पड़ेगा।
इसमें C zero minus ten thousand मतलब कैश आउटफ्लो है ये, और ये cash inflow two three four, loss नहीं है, this is cost of project, ठीक है। तो क्या प्रोजेक्ट एक एनपीवी वगैरह अगर मैं पढ़ा नहीं हूँ पर निकाल सकते हो क्या आराम से? प्रोजेक्ट बी में पैसा कब जा रहा है? आज पैसा आ रहा है ये, सी में पैसा आज पैसा ये आ रहा है, और डी में पैसा आज जा रहा, पहले दूसरे साल कुछ नहीं आएगा, थर्ड और फोर्थ ईयर आएगा, यहाँ तक ठीक है। सबसे पहले क्या निकालना, पे बैक पीरियड, ये बच्चों वाला काम हो गया। पहले वाले का दिख रहा है छः दो आठ और दो दस, तीन साल, ये देखो तीन साल आ गया। मैं अगर ये क्वेश्चन करूं आपको शर्म आने लगेगी। <laughs> पॉइंट नंबर टू, अब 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 सुनना, अगर मैंने आपसे एक बार पूछा था कि भाई project A pay back period के हिसाब से कितना पीरियड, कितने साल में रिकवर हो रहा है, तीन साल, और मैंने कहा था कि एक्सेप्ट करे कि रिजेक्ट, पूछा था, और आपने क्या बताया था? नहीं, सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट है, एक ही प्रोजेक्ट है तो कर लेना चाहिए, अगर एक ही प्रोजेक्ट है तो कर लेना चाहिए।
सिंगल वाला है।
पर मैंने कहा था नहीं, इसके साथ वो बताएगा स्टैंडर्ड पे बैक पीरियड, हम लाइफ नहीं देखना है, तो वो बता रहा point number two, if the standard pay, यहाँ सिर्फ कैलकुलेट बोला है, डिसीजन नहीं मांगा। दूसरे में क्या बोल रहा है, अगर स्टैंडर्ड पे बैक पीरियड कितना साल है, दो साल, तो बताइए कौन कौन सा प्रोजेक्ट सेलेक्ट करेंगे वो देख लेंगे। अगर दो साल से ज्यादा है तो नहीं करेंगे। अगर, हाँ मतलब ज-, जल्दी रिकवर होना चाहिए ना यार, दस से पहले पहले, ठीक है। और क्या आंसर आपका अलग हो जाएगा अगर स्टैंडर्ड, तो ठीक है कर लेंगे सर, कोई दिक्कत नहीं है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है, दस परसेंट, क्या निकालना है
डिस्काउंटिंग पेबैक।
और बताइए कि क्या करना है, मतलब क्या जबरदस्त टाइम पास हो रहा है। फिर आगे एनपीवी और डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना है, दस परसेंट, और बताना है कौन सा सेलेक्ट करे, और फैक्टर भी दे दिया है, आंसर आपको पता ही है इतना सारा क्यों आया है उसकी वजह। Homework question number twelve homework, हाँ होमवर्क कॉपी में ही लिख लेना, कुछ है। और एक कौन सा क्वेश्चन छोटा है, ट्वेंटी एट में क्या है, यहाँ तो नहीं है मेरे पास बोर्ड में, नहीं है, कटवा दिया था मैंने।
ट्वेंटी नाइन कटवाया।
अच्छा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट काट दो। हाँ जी, इंस्टीट्यूट का नहीं है। क्या होता है कि मुझे क्लास लंबी खींचनी पड़ती है ना, तब मैं ऐसे क्वेश्चन करवा देता हूँ कि चलो टाइम पास कर। इस क्वेश्चन को करने में कम से कम एक घंटा लगता है। टैक्स रेट दिया है बेटे, बहुत बड़ा खेल है। अगर आप चाहोगे तो मैं अलग से वीडियो दे दूँगा आपको, मत करना मत करना, टाइम खराब करना। बहुत कुछ आएगा अगर टैक्स का रेट दिया तो बहुत कुछ आ जाएगा। हम्म, तो यहाँ तक तो सारे कॉन्सेप्ट हो गए। अब एनपीवी वर्सेस आईआरआर कुछ कॉन्सेप्ट है वो अभी नहीं होगा, क्योंकि उसके लिए मुझे मॉडिफाइड आईआरआर वगैरह करवाना पड़ेगा। अब हम हमारा दूसरा टॉपिक करें, ठीक है। तो जितना भी टाइम है रिप्लेसमेंट हम करते हैं। सेकंड लिखोगे रिप्लेसमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ सर आज देखते हैं, मेरे पास अभी फिर क्वेश्चन नहीं, इतनी स्पीड से जा रहा है, मैं इतने क्वेश्चन करवाए थे उतना बोर्ड पे हो गए, पर कॉन्सेप्ट तो डिस्कस करूँगा। अच्छा डाउट्स भी थे क्वेश्चंस में, कल, कल वाले सारे क्वेश्चंस बन गए थे ना। रिप्लेसमेंट डिसीजन, क्या रिप्लेसमेंट डिसीजन आप आखिरी बार पढ़ रहे हो? नहीं। क्या आपको फाइनल में वापस है? क्या फाइनल में यही क्वेश्चन करेंगे? यस। ठीक है, तो ये आपको भूल जाओ कि आप इंटर में आप फाइनल पढ़ रहे हो, आप ऐसा मान के चलो। <laughs> यहाँ आपने कोई मशीन खरीदा था, बिल्कुल ध्यान से समझना, इट मीन्स ये जो क्लास है ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है। ठीक सर, यहाँ मशीन खरीदा था हमने कॉस्ट, और सर हमने जो मशीन खरीदा था वो खरीदा था एक लाख रुपए की, और जब खरीदा था तो लाइफ कितनी थी, लाइफ थी दस साल। ठीक है, अच्छा खासा काम चल रहा था। सर आपके साथ साथ बनाए कि हाँ जी सर, बाद में नहीं बना सकते कि सो जाओगे जब तक। <laughs> ठीक है, अच्छा खासा काम चल रहा था और हम भी बहुत खुश थे, चलते जा रहा था, चलते जा रहा था, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल पूरे हो चुके हैं। अभी कितना साल बाकी है? छः। तो अभी जो है ना वो यहाँ से यहाँ तक कितना साल बाकी? कोई बुक वैल्यू बताएगा मशीन की कितनी है? कुछ नहीं बोला है तो डेप्रिसिएशन का मेथड कौन सा है? एस एल एम। तो हर साल दस हजार, दस हजार, दस हजार, दस हजार डेप्रिसिएशन लगा, तो बुक वैल्यू कितनी है? साठ हजार। और सर आगे और कितने साल, रिमेनिंग लाइफ कितनी बची इसकी? और सी एफ ए टी, चलो मैंने निकाल कर बता दिया। अगर हम यही मशीन चलाए तो आने वाले छः साल तक हर साल हमारा मानना है कि हम कितना कमाएँगे, पच्चीस हजार रुपये पर एन। लिख लो पहले इतना। आप कहाँ हो अभी? यहाँ कि यहाँ? आप यहाँ आ चुके हो, है ना? इधर नहीं हो, खेल खत्म हो जाएगा नहीं। कितना साल बाकी है? छह साल। कितना कमा रहे हो? अब बाद में रिवैल्यूएशन से और एक बात भी पता लगी कि इस मशीन को बेच भी सकते हो, क्योंकि मशीन बहुत अच्छी थी। सर यहाँ तक पता नहीं था, अभी नहीं, लास्ट में, लास्ट में, लास्ट में, और पता लगा इसका सेल्वेज भी निकल गया भाई, सेल्वेज। और सेल्वेज कितना लिखूं? बारह हजार। पर एनम लिखूं क्या? पर एनम नहीं होता। <laughs> ठीक, ये किसके विषय में बता रहे हो? अभी जो मशीन है हमारे पास, मार्केट में गए, वहाँ पता लगा न्यू मशीन आई भाई, नई टेक्नोलॉजी जो आप बना रहे हो ना ये, अब बोले न्यू टेक्नोलॉजी से बनाओगे तो उससे मटेरियल भी कम लगेगा, लेबर भी का भी खर्चा बचेगा। तो बोले जो सी एफ ए टी, अब मैं किसकी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि आज जब मार्केट में गए तो न्यू टेक्नोलॉजी, अच्छा आप ऐसा कुछ कर नहीं सकते, आपको तो वैसे लिखना पड़ेगा, तो लिखो न्यू न्यू मशीन आ रही, और न्यू मशीन से अगर काम करेंगे तो पता लग रहा है कि सी एफ ए टी जो है ना वो हमारा आ जाएगा 45,000 पर एनम, और न्यू मशीन की जो लाइफ है वो है 6 साल। लाइफ हमेशा बराबर रहेगी, नहीं बिल्कुल। और सर मशीन कितने की आ रही है न्यू कॉस्ट, और जो नई मशीन आ रही है वो आ रही है 1,25,000। और सर ये ल-, 6 साल बाद बिकेगी कि नहीं बिकेगी? बिकेगी, सेल्वेज। और मान लो ये बिक जाएगी हमारी 22,000 की। अब सवाल ये है कि न्यू मशीन से काम करें कि ओल्ड से, क्या लगता है? एक्स्ट्रा कुछ फायदा है कि न्यू मशीन खरीदने से? बस इतना बता, कितने का फायदा और किस चीज में फायदा? फायदा नहीं पता, एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इंक्रीमेंटल, इंक्रीमेंटल, इंक्रीमेंटल। तो इंग्लिश में नहीं, फाइनेंस में, हाँ इंक्रीमेंटल। बता सकते हो इंक्रीमेंटल कुछ फायदा दिख रहा है क्या अगर हम न्यू मशीन खरीदते हैं? सी एफ ए टी अगर ओल्ड ही चलाते होते तो कितना? 25, और न्यू चलाते हैं तो 45, तो हर साल यार एक्स्ट्रा कमाएंगे कितना? 20। कितने साल तक? 6 साल। अगर हम ओल्ड ही चलाते तो कितने का बिकता? 12, और न्यू अगर चला रहे तो कितने? 22, तो एक्स्ट्रा कितना? 10,000। तो इसको बोलते हैं incremental C F A T, incremental extra, और इसको बोलते हैं इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू। किस्मत बहुत अच्छी है कि आज मैं टैक्स नहीं दे रहा हूँ, ठीक, इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू। पर यार न्यू मशीन से आ, कुछ एक्स्ट्रा लगेगा भी तो कितना?
One twenty five
60,000 क्या है? बुक वैल्यू से क्या लेना देना भाई, बेचेंगे तो 60,000 का ही बिकेगा, ऐसा बोल रहे हो क्या? तो सर लिखो ना, मजा आएगा, मजा। चलो market value of old machine कब लिखूं? यहाँ है ना, आज की चौथे साल। गलत, मैं आज ही तो यहाँ हूँ, आप आज यहाँ मत समझो, गड़बड़ हो जाएगा।
आज ही तो चौथा साल है।
आज, आज, ये आज, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखूं? Market value of old machine.
मार्केट कितना लिखूं सर? आप लिख दीजिए सत्तर हजार रुपये। ठीक, तो टैक्स भी लिख ही दो ना सर, जब इतना लिख रहे हो तो टैक्स भी लिख दो। टैक्स थर्टी परसेंट, थोड़ा ऊपर कर लो ना, आज ही लिख लो इतना लिख। इधर अब अभी कुछ नहीं लिखवाने वाला हूँ, खत्म हो गया, बस इतना ही क्वेश्चन। और सर और एक चीज लिखना पड़ेगा ना, कॉस्ट ऑफ कैपिटल टेन परसेंट, उसके बिना तो काम नहीं होगा। कॉस्ट ऑफ कैपिटल है टेन परसेंट, बस बस बस। अब मैं क्या कहना चाहता हूँ, बस इतनी सी बात है, वो समझ में आ गया। मेरा यह है कि नई मशीन खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। नई मशीन खरीदने से एक, मेरे पास आज कितना पैसा जा रहा है। आज न्यू मशीन खरीदना है, आज का मतलब यहाँ आज मुझे न्यू मशीन खरीदना है तो कितना पैसा आज लगेगा। सबको पैसे का हिसाब किताब आता है, बताओ कितना पैसा लगेगा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा। ओल्ड मशीन को क्या करोगे, बेचोगे? किसी को ऐसा तो नहीं लगता ओल्ड भी रख लेंगे न्यू भी रख लेंगे, नहीं, नहीं समझ खरीदेंगे। तो मैं वही बोल रहा हूँ, एक्स्ट्रा पैसे कितने लगेंगे भाई? क्यों, कैसे? सबसे पहले कैसे? एक पच्चीस माइनस सत्तर का बेचूँगा, टैक्स वाला घर आ जाएगा। ओहो, कैपिटल गेन, कैपिटल गेन। दिमाग चलाओ, इसमें कुछ फाइनेंस वाली एफएम वाली बात ही नहीं है। थाउजेंड सिक्सटी फोर मेरा सिंपल सा काम है भाई, एक पच्चीस लगेगा, ओल्ड को बेचूँगा, टैक्स दे दूँगा, जो बचा पैसा उसको यूज कर लूँ। टैक्स तो देना ही पड़ेगा ना यार। जो बताएगा ना पार्टी, सीरियसली ये बताए तो पक्का पार्टी आज कितना जाएगा, और गलत आने पे मैं पार्टी लूँगा, ठीक है। <laughs> मैं दूँगा, मैं हाँ हाँ बोलो ना बच्चे। फोर लाख फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड एक आंसर आ गया है फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड। लॉक कर दूं? आपसे ज़्यादा की उम्मीद है वैसे। ठीक, इसलिए एग्जाम्पल करवाने में जो मजा ना, आंसर तो रहता नहीं बुक में। फैक्टर वैक्टर पे मत जाना, पता लगा बहुत आगे। फैक्टर वैक्टर छोड़ दो, एक्स्ट्रा कितना लगेगा आज।
आप ये पूछे ना कितना ट्वेंटी टू
एक आंसर आया सेवेंटी टू फोर हंड्रेड। आप बताइए, आप सोचो। Seventy six thousand, fifty eight thousand, sixty four thousand. ठीक, अब देखें, मतलब आपके दो। अब देखें एक बार, बोलो आज जो ओल्ड मशीन है, न्यू मशीन कितने की खरीदो? एक पच्चीस। यार मुझको तो एक पच्चीस लगने वाला। ठीक है, ओल्ड मशीन को बेचेंगे, कितने का बेचेंगे? नहीं, सत्तर का बेचेंगे, इस पे थोड़ी लगेगा, कैपिटल गेन पे लगता है टैक्स तो। सैल्वेज, ये न्यू मशीन का सैल्वेज, ये सैल्वेज अगर हम ओल्ड ही चलाते तो यहाँ कितने का आज भी?
फिफ्टी एट थाउजेंड।
फिफ्टी एट। अभी अभी मैं पहुंच रहा हूँ, अभी पहुंच रहा हूँ। सत्तर हजार था, सत्तर हजार की बेचे, और आज उसकी बुक वैल्यू क्या है? साठ। और कैपिटल गेन हम ऐसे ही तो करते थे, तो दस हजार का क्या आ गया कैपिटल गेन, और तीन हजार लग गए हमारा टैक्स, वन सिक्सटी सेवन थाउजेंड, और इसमें से क्या माइनस कर देंगे सिक्सटी सेवन थाउजेंड, आंसर कितना जाएगा फिफ्टी एट थाउजेंड। किसी का फिफ्टी एट कहाँ आया था भाई?
मेरा तो आया था।
कहाँ?
ऑप्शन पर।
Fifty eight nine nine hundred बोला था। अच्छा। <laughs> तो चलो काम करें। एक्स्ट्रा कितना जा रहा है आज? अट्ठावन। एक्स्ट्रा कितना आ रहा है? ये सिंपल है, टैक्स तो है, टैक्स की जरूरत नहीं है, सीएफईटी दे दिया मैंने आपको। तो पच्चीस माइनस नहीं, फोर्टी फाइव माइनस पच्चीस, वो एक्स्ट्रा आएगा। कितने साल तक आएगा? छह साल तक। और एक्स्ट्रा तो चलो एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में काम करते हैं। अगर मैं कहूँ रिप्लेसमेंट डिसीजन पे कहानी लिखवाना, वो आराम से लिख लेंगे, पहले एक फॉर्मेट बनाते हैं। रिप्लेसमेंट डिसीजन में क्या सीखे अभी कि क्या करने, क्या कर क्या रहे हैं हम लोग। हम यही देख रहे हैं कि हमें ओल्ड मशीन जो है उसको हटा के न्यू मशीन को रिप्लेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अगर एनपीवी पॉजिटिव है तो करना चाहिए, नहीं है तो। और पूरा ये इसमें आईआरआर या पीआई या जमाने भर का कुछ नहीं पूछेगा, बस एनपीवी पूछेगा, ठीक। तो सर पर्टिकुलर ये ब-, लिख लिया क्वेश्चन, चलो फॉर्मेट बनाते हैं और एक ही फॉर्मेट में सारे क्वेश्चंस हो गए। Year, present value factor, amount और पिछली बैच में जो बच्चे हैं ना वो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर में अमाउंट लिख देते थे। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर
कोई तो अगर कर
कर सकते हो, कोई दिक्कत। आप पहले अमाउंट लिख दीजिए फिर फैक्टर लिख लीजिए। अच्छा आप ये कह रहे हैं बाई चांस इधर अमाउंट लिख दिए गलती से, इसको काट के यहाँ अमाउंट करके इधर तो भी कर सकते। चलो तो सबसे पहले क्या जाएगा, नाम बोलो ऊपर, incremental cash, cash, cost of new machine, cost of कब खरीद रहे हो? आज के चौथे साल। यही तो, यही तो समस्या।
आज ही हमारे
आठ क्यों रहे हो? <laughs> जीरो आएगा या फोर आएगा? जीरो या फोर?
साल में बना रहे हो तो
डिसीजन कब लेना है भाई हो? डिसीजन, डिसीजन यहाँ है ना, यहाँ हो आप, यहाँ तो जीरो आएगा। हाँ यही तो आपको समझाया जा रहा था। तो यहाँ क्या आएगा? जीरो।
वन, कितना पैसा? एक लाख पच्चीस हजार। और यहाँ आ जाएगा एक। क्या करोगे? सेल ऑफ ओल्ड मशीन कब बेचोगे? आज ही तो बेचेंगे ना सर, टाइम पास क्यों कर रहे हैं? जीरो वन कितना? तो वर्किंग नोट नंबर वन बना लेते, कैसा लगेगा? <laughs> वर्किंग नोट नंबर वन, सत्तर हजार वहाँ चिपका दिया है क्या? <laughs> वर्किंग नोट नंबर वन देखोगे। अब लास्ट बैच वालों को डाउट क्या था मालूम? कितनी जगह लगेगी वो मैं भी नहीं जानता। अब वर्किंग नोट नंबर वन लिखिए, सेल ऑफ ओल्ड मशीन। बताओ कितने में बेच रहे हो? सेल्स कंसिडरेशन सत्तर हजार, माइनस क्या करोगे? बुक वैल्यू कितना? बारह हजार, आठ हजार। ये बारह हजार मुझे एक महीने तक याद रहता, सत्तर हजार साठ हजार हो गया। तो बताओ क्या आया? कैपिटल गेन कितना? दस हजार। तो टैक्स कितना? तीस परसेंट मतलब तीन हजार। और सर आप ये भी बोलोगे कि किसी बच्चे ने सात हजार बोला था? हाँ बोला था किसी ने सात हजार। <laughs> ये बात और ये टू, तो ये क्या आ गया? हाँ मतलब जो भी हो आया तो <laughs> फिफ्टी एट थाउजेंड। कितना? Sixty seven thousand. Sixty seven thousand. तो इसको लिखूं क्या? चलो ओल्ड मशीन लिख देते हैं ना यार, जो लिखे सिक्सटी सेवन, ठीक है। इस सिक्सटी सेवन को यहाँ ब्रैकेट लगाना है कि नहीं? ठीक है, <laughs> मतलब कितना हो जाए? फिफ्टी अब क्या लिखोगे? इंक्रीमेंटल कैश इनफ्लोस और इंक्रीमेंटल कैश इनफ्लोज में इंक्रीमेंटल सीएफएटी बच्चों का कहना था कि सर इसका फॉर्मूला बना दो। फॉर्मूला है CFAT of new machine minus CFAT of old machine. तो बताओ कितना आएगा, कैसे आए यहाँ लिख लेते ना, कितना? Forty five thousand minus twenty five thousand, कितने साल तक आएगा? मतलब वन टू सिक्स, मतलब one two three four five six ऐसे लिखना है या वन टू सिक्स लिखना है? One two six, one two six ऐसे लिख। और वन टू सिक्स का फैक्टर चाहिए मुझे, रेट क्या है? दस percent. Forty five minus twenty five, twenty thousand. Good morning. Four point, अच्छा दूसरे रेट का आप जस्टिफाई कर रहे हैं उनका, ठीक। Four point three five five eight seven one double zero. हाँ वो अभी हम नीचे लिख रहे हैं इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू। हालाँकि मैंने book value, book value, depreciation का मेथड कुछ नहीं दिया, तो इंक्रीमेंटल सेल्वेज वैल्यू ले लीजिए। कैसे निकलेगा? Salvage value of new machine कितने का बिकता अगर हम न्यू मशीन खरीद के छठवें साल में बेचते तो कितने का? बाईस हजार। ओल्ड मशीन को कब बेचोगे? छठवें साल में कितने का?
अच्छा सुन लो, पता नहीं आपको ऐसी समस्या तो नहीं आएगी, पता नहीं बाद में क्या है, एग्जाम में दिमाग ऐसा घूम जाए आपका और चलने लगे। <laughs> सवाल ये है कि ये क्या चक्कर है, ये क्या चीज़, किसको बेच रहे हो, कब बेच रहे हो, आज बेच दिया, तो फिर ये क्या है, मतलब ओल्ड मशीन को बेचेंगे कब,
नहीं अगर उसको कंटिन्यू करता है।
तो ओल्ड मशीन को दो बार बेच रहे हो, एक बार, एक ही बार ना, ऐसा तो नहीं लग रहा इधर भी बेच दिए?
नहीं नहीं नहीं।
हाँ नहीं लग रहा, बहुत अच्छी बात है, नहीं लगना चाहिए, लेकिन ना एक्स्ट्रा दिमाग चलता है तो फिर दिक्कत होती है। तो दो दो बार कैसे बेच रहे हो आप? ठीक, बाईस माइनस बारह कौन से साल में, वन टू
आएगा
सिक्स, कितना, फाइव सिक्स फोर, कितना आ रहा है, दस, तो फाइव सिक्स फोर जीरो जोड़ दीजिए बस, नाइन टू। एनपीवी निकल सकता है क्या, एनपीवी पॉजिटिव है, three four seven four zero, NPV positive है तो क्या करोगे, मशीन शुड बी रिप्लेस्ड, बस रिप्लेसमेंट डिसीजन। तीन ही तो लाइन लिखना था यार, चार, चार में काम खत्म हो गया। बस आपको सिंपल कॉन्सेप्ट, बस खत्म, यही है, दो ही तो टॉपिक है Capital Budgeting में, एक बेसिक्स और एक रिप्लेसमेंट। बस सर, तो मतलब यार सी एफ ए टी नहीं दिया रहेगा दोनों मशीन का, वो निकाल लेंगे। ये दोनों मशीन का सी एफ ए टी नहीं दिया रहेगा, वो निकालना पड़ेगा। अब हो सकता है उसमें दस साल का अलग अलग हो, तो पहले इसका दस साल का सी एफ ए टी, फिर इसका दस साल का सी एफ ए टी, और फिर आप कितने टर्मिनल वैल्यू निकालना पड़ेगा टोटल मिलाकर। अगर हम ओल्ड मशीन चलाते और बेचते और उस पर कैपिटल गेन टैक्स होता तो क्या होता। अभी यहाँ टर्मिनल वैल्यू नहीं निकला है किस्मत से, पर ये निकलेगा ना टैक्स वैक्स का रेट, तो कितने टर्मिनल वैल्यू निकलेगा, दो। ओल्ड मशीन चलाते तो क्या होता, न्यू मशीन चलाते तो क्या होता, और ये तो कर, होता ही काम, ये वाला तो होता। सर वो कल देखेंगे ना पूरा की पूरा, हाँ जी कल देखेंगे, अभी नहीं, अभी मैंने सिर्फ कॉन्सेप्ट। होमवर्क है कि आज कुछ मिल चुका है क्या?
तो आज की क्लास यहीं ओवर करेंगे। अ, आज इसलिए बुलवाया था कुछ, अ, कल वही सेम टाइम रहेगा, बीच में बिना ब्रेक के काम नहीं हो सकता आपसे, जितना मैं आपको समझ पाया हूँ अभी तक। तो ब्रेक होगा, ब्रेक के बाद फिर क्लास होगी, वो पंद्रह बीस मिनट का ब्रेक होगा तो हम रिफ्रेश हो जाएंगे, उसके बाद फिर क्लास होगी, तो वो ज़्यादा अच्छा है। भले ही वो होना दो घंटे की क्लास है, दो ढाई घंटे की, पर ठीक है, वो इफेक्टिव भी होगी कम से कम। ऐसे में तो अभी मैं बोलूँ चलो एक कॉन्सेप्ट और करवाता हूँ, सबको सर हो गया, हो गया सर, ठीक है। तो कोशिश ये करना, नहीं मैं ऐसे नहीं पढ़ाता ना, मेरे फाइनल वाले बच्चे झेल नहीं पाते मुझको डेढ़ घंटे, तो कोशिश ये करना, कोशिश कि राइट टाइम पर आओगे, ठीक है। ओके, तो क्लास ओवर कर रहे हैं हम लोग।